नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, आचार्य चाणक्य के अनुसार किसी भी बुद्धिमान मनुष्य को अपनी ये चीज कभी किसी को नहीं देनी चाहिए, नहीं तो उसका अनर्थ होना तय होता है। दोस्तों, आप सभी आचार्य चाणक्य के बारे में जानते हैं, इसलिए आपको उनके बारे में बताने की आवश्यकता नहीं है। चाणक्य की नीतियां संसार की सर्वश्रेष्ठ नीतियों में से एक है। इन नीतियों में बड़ी ही स्पष्ट भाषा में मनुष्य को चेतावनी देकर कुछ ऐसी बातें कही गई है ताकि वह जीवन में कभी धोखा ना खा सके। साथ ही शास्त्रों और पुराणों का गहन अध्ययन करके आचार्य चाणक्य ने कुछ ऐसी बातें बताई है जो किसी भी बुद्धिमान पुरुष को कतई नहीं करनी चाहिए, नहीं तो वह उन्नति करने के बजाय अधोगति के मार्ग की ओर निकल पड़ता है। इसलिए आप चाणक्य की नीति को ध्यान से एक बार अवश्य पढ़े ताकि आप अपने जीवन का कल्याण कर सके। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसी चीजों के बारे में जो आचार्य चाणक्य के अनुसार मनुष्य को कभी दूसरों को नहीं देनी चाहिए। ऐसा करने पर उस व्यक्ति का अनर्थ हो सकता है अथवा वह बड़ी मुसीबत में फंस सकता है। इसके साथ ही उसके जीवन में निराशा, दुख और गरीबी आ सकती है। आमतौर पर हम जाने अनजाने में ही अपनी कुछ चीजें दूसरों को दे देते हैं, जैसे कि मित्र, परिवार के लोग या कोई रिश्तेदार जो आपसे कभी न कभी ऐसी चीज मांग लेते हैं जिनकी उन्हें थोड़े समय के लिए आवश्यकता पड़ती है। हम भी यह सोचकर दे देते हैं कि इसे देने से क्या बिगड़ जाएगा। जाने अनजाने में ही हम ऐसी गलती कर बैठते हैं और जब उसका नुकसान हमें उठाना पड़ता है तो हम पछतावा करने लगते हैं। इसीलिए पछतावा करने से अच्छा है कि आप इन चीजों को कोई कितना भी मांग ले, चाहे कोई कितना भी आपके सामने याचना कर ले, ये चीजें कभी किसी को मत देना, नहीं तो आपके जीवन में परेशानी आना शुरू हो जाएंगी। क्योंकि ये चीजें मनुष्य के जीवन के साथ इस प्रकार से जुड़ी हुई होती है जो उसके भाग्य और इसके आने वाले भविष्य को संवारने में उसकी मदद करती है। अगर कोई इन चीजों को दूसरों को दे देता है तो उसके जीवन में आने वाले सभी अवसर उस चीज के साथ दूसरे व्यक्ति के पास चले जाते हैं। इसके साथ ही किसी भी व्यक्ति को दूसरों से ये चीजें बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए, नहीं तो उसे इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है। उनके जीवन में चल रही परेशानियां आपके जीवन में प्रवेश कर सकती है। तो आइए दोस्तों, जान लेते हैं आखिर वह कौन सी चीजें हैं जो हमें भूल से भी दूसरों को नहीं देनी चाहिए। लेकिन अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। सबसे पहली चीज है दोस्तों अपनी घड़ी। हाँ दोस्तों, जो घड़ी आप अपने हाथ में पहनते हैं, जो आपको समय की जानकारी देती है, वह आपको कभी भी दूसरों को नहीं देनी चाहिए, क्योंकि घड़ी एक काल सूचक वस्तु है। यह मनुष्य के अच्छे और बुरे समय से जुड़ी हुई होती है। अगर आप घड़ी देखकर कोई अच्छा काम करते हैं और अपनी घड़ी दूसरों को देते हैं तो उस अच्छे कार्य का फल आपसे दूर हो सकता है। अगर कोई व्यक्ति अपनी घड़ी दूसरों को इस्तेमाल करने के लिए देता है तो उसके जीवन में आने वाला अच्छा समय भी उस घड़ी के साथ दूसरों के पास चला जाता है। इसके साथ ही अगर आपको घड़ी की आवश्यकता है तो दूसरों की घड़ी कभी न पहने, नहीं तो उनके जीवन में चल रहा बुरा समय आपके जीवन में प्रवेश कर सकता है।
दूसरी चीज है दोस्तों धन। दोस्तों धन माँ लक्ष्मी का प्रतीक है। हम जरूरत पड़ने पर दूसरों को अपने पैसे देकर उनकी मदद करते हैं। ऐसा करना सही भी होता है, लेकिन धन दूसरों को देते समय यह बात ध्यान में रखें कि वह व्यक्ति धन का उपयोग किस कार्य के लिए कर रहा है, अच्छा काम कर रहा है या बुरा। अगर आपसे धन प्राप्त करके अगर कोई बुरा काम करने जा रहा है तो यह बड़ा ही अशुभ होता है। लक्ष्मी का दुरुपयोग मनुष्य का विनाश कर सकता है, इसलिए दूसरों को धन देते समय उनसे एक बार अवश्य पूछ ले कि वह धन का उपयोग किस लिए कर रहा है। तीसरी चीज है कलम। दोस्तों शास्त्रों के अनुसार मनुष्य को अपनी कलम अथवा किताबें कभी दूसरों को नहीं देनी चाहिए। कलम अथवा किताबों में माँ सरस्वती का वास होता है। यह मनुष्य के जीवन में ज्ञान प्रदान करती है। अगर आप अपनी कलम अथवा किताबें किसी ऐसे अज्ञानी और मूर्ख व्यक्ति को दे देते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि ऐसे व्यक्ति से ये चीजें संयोग से ही वापस मिल सकती है। साथ ही अगर ये चीजें दूसरों को देते हैं तो आपका ही नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों ये थे वह तीन चीजें जो मनुष्य को कभी दूसरों को नहीं देनी चाहिए। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें। ऐसी motivatonal video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।